Good morning dear students. I hope all are fine at your home. Today we will learn Hindi. आज की क्लास में हम हिंदी पढ़ने वाले हैं लेसन सिक्स बंदर और गिलहरी। इससे पहले मैंने आपको बताया था ये चैप्टर रिमूव हो गया है बट यह एक कहानी है इसलिए इस चैप्टर की जगह आपका चैप्टर नाइन आपके सिलेबस से रिमूव किया गया है इसलिए मैं चैप्टर आपको फिर से एक्सप्लेन कर रही हूँ। लेसन सेवन और लेसन एट हम पहले ही कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम लेसन सिक्स पढ़ने वाले हैं, बंदर और गिलहरी। ओके, आप अपनी बुक साथ में लेकर बैठिए और जैसे मैं रीड कर रही हूँ आप भी मेरे साथ रिवाइज करिए। ओके, लेट्स स्टार्ट. एक बंदर पेड़ पर बैठा था। बंदर की पूंछ बहुत लंबी थी, इतनी लंबी थी कि जमीन तक लटक रही थी। ठीक है, एक बंदर किस पे बैठा हुआ था? पेड़ पर बैठा हुआ था और बंदर की पूंछ इतनी लंबी थी वो जमीन तक लटक रही थी। एक गिलहरी जमीन पर उछल कूद कर रही थी। अचानक उसे पूंछ दिखाई दी। ठीक है, फिर एक गिलहरी थी छोटी सी, वो क्या है, नीचे उछल कूद कर रही थी। तभी उसकी नज़र किस पे पड़ी? जमीन पर एक पूंछ दिखाई दी उसे। उसने सोचा यह झूला कहाँ से आ गया, तो उसको क्या लगा यह झूला है, थोड़ी देर पहले तो नहीं था। वह पूंछ पर चढ़कर झूलने लगी। बंदर को गुदगुदी हुई। फिर उसको लगा ये झूला है और यह थोड़ी देर पहले तो नहीं था। फिर गिलहरी ने क्या किया, उस पर चढ़कर वह झूला झूलने लगी। तो झूला झूलने से क्या हुआ कि जो बंदर उसको गुदगुदी होने लगी। उसने नीचे देखा, वह हंसकर बोला, बहन गिलहरी यह क्या कर रही हो, मुझे गुदगुदी हो रही है। ठीक है, फिर जैसे ही बंदर ने नीचे देखा कि गिलहरी उसके पूंछ पर झूला झूल रही है तो उसने क्या कहा, बहन गिलहरी यह क्या कर रही हो, मुझे गुदगुदी हो रही है। गिलहरी चौकी, बंदर भैया यह तुम हो। फिर जैसे ही गिलहरी ने देखा तो उसने क्या बोला, बंदर भैया यह तुम हो, मैं तुम्हारी पूंछ को झूला समझकर झूल रही थी, बड़ा मजा आ रहा था। फिर गिलहरी ने क्या कहा कि बंदर भैया यह तुम हो, मैं तुम्हारी पूंछ को झूला समझ के झूल रही थी, बड़ा मजा आ रहा था। और गिलहरी हंसती हुई पेड़ की डाली पर चढ़ गई। और फिर गिलहरी ने क्या कहा कि मुझे बहुत मज़ा आ रहा था और वह हंसती हुई पेड़ की डाली पर चढ़ गई। ओके, तो आज हमने किसकी कहानी पढ़ी है? बंदर और गिलहरी की। ठीक है, तो आप इसको घर पे रिवाइज करिए और रीडिंग प्रैक्टिस करिए। Okay children, thank you, have a nice day.